जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अभी एक घंटे पहले की न्यूज़ है, यूपी पुलिस संबंधित ये एक न्यूज़ आई है निकल कर। तो दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल पर, हम आपको पूरी न्यूज़ को विस्तार से दिखाएंगे। तो दोस्तों चलते हैं। यूपी पुलिस you, में छब्बीस हज़ार कांस्टेबल भर्ती के लिए कल है, है अहम दिन। आपको दोस्तों पता होगा कि अट्ठा अठारह तारीख में भर्ती बोर्ड ने एजेंसियों को बुलाया था, तो कल के लिए बोल रहा है, कल अहम दिन है कि क्या होता है। तो दोस्तों इसके बारे में पूरी जानकारी पढ़ते हैं। दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल रिक्वायरमेंट 2022, यूपी पुलिस में छब्बीस हज़ार कांस्टेबल भर्ती के लिए कल अहम दिन है। यूपी पुलिस यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती का एग्ज़ाम करवाने के लिए टेंडर भरने की इच्छुक परीक्षा एजेंसियां, जो एजेंसियां हैं, जो इच्छुक एजेंसियां हैं, जो जो इस टेंडर को भरने के इच्छुक हैं, कल अपनी अपनी निविदाएं अपनी अपनी निविदाएं पेश करेंगी। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं बोर्ड ने ताज़ा नोटिस में कहा था कि कंपनियों को अपनी अपनी निविदाएं 18 फरवरी, दोस्तों ये 18 फरवरी सुबह दो बजे दस बजे से दो बजे तक, तो दोस्तों ये दिया था कि 18 फरवरी को सुबह 10 बजे से 2 बजे तक तक के बीच बोर्ड ऑफिस पहुंचकर जमा करानी होगी। तो ये भर्ती बोर्ड ने आदेश कर दिया था कि जितनी एजेंसियां हैं वो 18 तारीख में आएँ और सुबह 10 से लेकर के 2 बजे तक वो अपनी अपनी वहाँ पहुंचकर अपना नोटिस अपना नोटिस वहाँ हमें जमा कराएं। तो आगे बढ़ते हैं। ऐसे माना जा रहा है कि जल्द ही एग्ज़ाम एजेंसी का चयन हो जाएगा। यदि ऐसा हो गया, यदि एग्ज़ाम एजेंसी का चयन हो गया तो आपकी भर्ती जल्दी होगी, ये आप नोट कर लीजिए। एग्ज़ाम एजेंसी का चयन हो जाएगा, इसके बाद यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती का विस्तृत नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। यानी इसके बाद इनका अगर एग्ज़ाम एजेंसी का चयन हो गया तो आपका नोटिफिकेशन, यूपी पुलिस भर्ती का नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा। दोस्तों आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इस भर्ती के जरिए यूपी पुलिस में कांस्टेबल के छब्बीस हज़ार दो सौ दस और फायरमैन के एक सौ बहत्तर पदों पर नियुक्ति होनी है। तो दोस्तों अगर ये एजेंसियां का चयन हो गया तो आपकी जो भर्ती है उसका नोटिफिकेशन निकल जाएगा और आवे, आपके जो आवेदन है वो भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। यानी यूपी पुलिस में आपके आवेदन भरने चालू हो जाएंगे और भर्ती के जरिए यूपी पुलिस कांस्टेबल में छब्बीस हज़ार दो सौ दस वैकेंसी आपकी भरनी है। यानी यूपी पुलिस के अंदर आपकी छब्बीस हज़ार दो सौ दस वैकेंसी भरनी है, जिनमें एक सौ बहत्तर फायरमैन के पोस्ट हैं और इनकी जो भर्तियाँ हैं ये 26210 भर्ती टोटल आपकी होनी है। अब बात करते हैं परीक्षा एजेंसियाँ जो परीक्षा कराएंगी वो एजेंसियाँ, एजेंसी द्वारा पूछे गए सवालों के जवाब में यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने कहा है कि परीक्षा में गलत प्रश्न, गलत उत्तर, गलत ऑप्शन पेपर में डालने पर एजेंसी पर पच्चीस हज़ार प्रति प्रश्न का जुर्माना लगेगा। दोस्तों क्या अच्छी बात कही है, ये बात बहुत अच्छी है दोस्तों आपके लिए। ये बहुत अच्छा भर्ती बोर्ड ने बहुत ही अच्छा तरीका निकाला है, क्योंकि ये बहुत गलती कर देते हैं पेपर में। ये बहुत अच्छी, क्या अच्छी बात कही है दोस्तों कि अगर इस परीक्षा में आपके कोई भी गलत उत्तर, गलत ऑप्शन या गलत, गलत, गलत परीक्षा में गलत प्रश्न होगा, तो अगर ऐसा प्रश्न इन्होंने एजेंसियों ने डाल दिया, क्योंकि जानबूझ के डालती हैं, अगर इन्होंने एक क्वेश्चन भी ऐसा डाल दिया जो आप, आपके लिए आपत्तिजनक होगा, तो इन एजेंसियों पर, जो एजेंसी इस पेपर को कराएगी, इन एजेंसियों पर पच्चीस हज़ार रुपये प्रति प्रश्न पर जुर्माना लगेगा। यानी एक क्वेश्चन अगर गलत भी रख दिया गलती से, उस पर इन्हें पच्चीस हज़ार रुपये देना पड़ेगा। क्या बात है ये दोस्तों, ये तो बहुत अच्छा किया इनके साथ। और दोस्तों आगे पढ़ते हैं, यही, यह वही कुल, यह भी कुल ऑर्डर वैल्यू का 25% तक हो सकता है। अगर परीक्षा केंद्र ओएमआर सीट ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए प्रश्न पत्रों की कमी, अभ्यर्थियों की बायोमेट्रिक अटेंडेंस, गलत स्कैनिंग, अभ्यर्थियों की डिटेल की गलत डेटा एंट्री संबंधित कोई गलती पाई जाती है तो हर त्रुटि पर दस हज़ार का जुर्माना होगा। दोस्तों यहाँ भी बहुत अच्छी बात कही है, क्योंकि नकल जो नकल वाले जो होते हैं अक्सर इन गलतियों से बच के निकल जाते हैं। दोस्तों ये भी बहुत अच्छी बात की है भर्ती बोर्ड ने। भर्ती बोर्ड के लिए सैल्यूट। आपकी भर्ती तो बहुत ही अच्छी होने वाली है, इसके लिए आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए। दोस्तों अगर इनके द्वारा, इन एजेंसियों के द्वारा अगर परीक्षा केंद्र में ओएमआर सीट यानी ओएमआर सीट में कोई गलती है, ऑफलाइन एग्जाम में कोई परेशानी आ रही है, या प्रश्न पत्रों में कोई कमी हो गई, या बायोमेट्रिक करते समय कोई गलती हो गई, या स्कैनिंग करते हुए कोई गलती हो गई, तो इस गलत एंट्री पर, इसकी हर एक गलत एंट्री पर, इसकी जितनी भी गलत एंट्री होंगी वो, वो उन पर, उन, उन, उन गलतियों पर जो भर्ती बोर्ड है दस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया है। दोस्तों बहुत अच्छा किया है ये, इन पर दस हज़ार रुपये का जुर्माना, कोई गलती छोटी भी गलती हो रही है तो उस पर लिए भी इन्हें दस हज़ार रुपये का जुर्माना लगा दिया। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी घोषणा है ये भर्ती बोर्ड की। और दोस्तों एजेंसियों से मेरिट लिस्ट में और पीईटी, डीवीवी, पीएसटी प्रक्रिया में गलती होने पर होने पर उस पर पचास हज़ार, पचास पचास हज़ार रुपये जुर्माना का प्रावधान है। दोस्तों ये बहुत अच्छी बात कही है, ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है, इसलिए इस पर पैसे भी कुछ ज़्यादा हैं। यानी कि ये कह रहा है एजेंसी से मेरिट लिस्ट में और यानी आपके जो मेरिट लिस्ट में जो नाम आएगा उस पर कोई गलती हो जाए या आपका किसी फिजिकल में गलती हो जाए या डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आप इस भर्ती से कोई गलती हो जाए, उसके लिए, क्योंकि ये गलत कागज़ लेकर के प्रक्रिया आगे बढ़ा देते हैं, अगर ऐसी कोई गलती हो गई, बाद में जांच के दौरान गलती पकड़ी गई तो बात उन पर, उन गलतियों पर पचास पचास हज़ार रुपये का जुर्माना। यानी इनमें से एक भी गलती इन्होंने कर दी, एजेंसी में मेरिट लिस्ट में गलती कर दी, पचास हज़ार रुपये आपके फिजिकल में कर दी, पचास हज़ार रुपये आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में कर दी, इस पर पचास हज़ार रुपये, इसके लिए इस इन भर्ती भर्ती बोर्ड इनसे पचास पचास हज़ार रुपये वसूल करेगा। बहुत ही अच्छा जुर्माना है ये, तो अब की बार देखने को बहुत अच्छा मिल रहा है, ऐसा कभी हुआ नहीं है। आगे बढ़ते हैं। भर्ती बोर्ड ने कहा कि परीक्षा में करीब 20 लाख उम्मीदवारों के बैठने की उम्मीद है। तो दोस्तों इसमें लगभग बीस हज़ार बीस लाख उम्मीदवार उम्मीदवार इस फॉर्म को भरने की संभावना है। सिपाही पद के लिए एग्ज़ाम ओएमआर सीट पर ऑनलाइन मोड मोड से होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे और एमआर सीट पर गोलों को भरना होगा। ये तो बहुत अच्छा दोस्तों, ये बहुत अच्छा हो रहा, क्योंकि आपकी जो परीक्षा ना आपकी बार ऑफलाइन होगी, यानी कि ऑनलाइन परीक्षा नहीं होगी, आपकी ऑफलाइन परीक्षा होगी। और ऑफलाइन परीक्षा में आपको ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन आएंगे, यानी कि आपके ऑब्जेक्ट टाइप के क्वेश्चन होंगे, उसमें आपको जो सही होगा वो आपकी ओएमआर सीट में उसको गोले को आपको भरना होगा। जो उस आपके पेपर में जो क्वेश्चन नंबर होगा वही क्वेश्चन नंबर आपके ओएमआर सीट में गोलों का नंबर होगा, क्वेश्चन का नंबर। तो उसमें जो आपका ए बी सी जो भी आपका सही होगा, ए बी सी डी, इनमें से जो भी आपका पेपर में सही होगा वही क्वेश्चन नंबर आपकी ओएमआर सीट में आपको देखना है। और आपका जो गोला उस पर गोले के ऊपर लिखा हो ए बी सी डी, तो जो भी आपका सही होगा उस गोले में आपको गोला कर देना, उस गोले को आपको भर देना। ठीक है दोस्तों, अब आगे पढ़ते हैं। इसके अलावा यह भी कहा गया कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया के दौरान अगर एग्ज़ाम एजेंसी की वजह से कोई ऑपरेशन गलती हुई हो तो ऑपरेशनल गलती हुई हो तो उस पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगेगा। वाह वाह, क्या बात कही है दोस्तों, ये भी बहुत ख़तरनाक बात है जो भर्ती बोर्ड ने आपका तो हिला कर रख दिया इन एजेंसियों को, आपके कोई गलती कर ही नहीं सकती है। इसने कहा कि इसके अलावा यदि इसके अलावा भी कहा गया कि ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने की प्रक्रिया के दौरान यदि कोई एप्लीकेशन फार्म भर रहे हैं उसके दौरान एग्ज़ाम एजेंसी की वजह से कोई ऑपरेशनल यानी कोई गलती कर दी उन्होंने, यानी हम फार्म भर रहे हैं कुछ और हमारा फार्म अपडेट नहीं हुआ या हमारी फ़ीस जमा नहीं हो रही या हमारे फ़ीस जमा होने में हमारा फार्म अपलोड नहीं हो रहा, अगर ऐसी भी कोई गलती हो रही है तो उसके लिए अगर ऐसी कोई गलतियाँ हो रही हैं फार्म भरते वक्त, या इन्होंने फ़ीस ज़्यादा बढ़ा दी, अगर भर्ती बोर्ड की फ़ीस से अलग इन्होंने फ़ीस जम बढ़ा दी है, या कोई और बहुत ऐसे इसमें जो गलती होने की संभावना है, तो उस अगर ऐसी कोई गलती हो रही है, आप आप फार्म भरते वक्त आपके लिए कोई गलती हो रही है, तो उसके लिए इस एजेंसियों से एक लाख रुपए का जुर्माना लिया जाएगा। यानी कि मान लो हम फार्म भरने जा रहे हैं और हमारे फार्म में ये जानबूझकर या किसी कारण से गलती हो रही है, हमारा फार्म ही नहीं भरा जाएगा। यदि हमारा फार्म नहीं भरा तो हम भर्ती नहीं देख पाएंगे, तो भर्ती नहीं देख पाएंगे तो हम पुलिस में नहीं आ पाएंगे। तो उसी लिए भर्ती बोर्ड ने कहा कि सभी का फार्म भरना चाहिए, ऐसी कोई त्रुटि ना होनी चाहिए फार्म भरते वक्त के अभ्यर्थियों के लिए दिक्कत पैदा हो। तो इसलिए इसके लिए एक लाख जुर्माना, एक लाख रुपए का जुर्माना रखा है ताकि इसमें कोई गलती ना हो दोस्तों। उससे बाद आगे पढ़ते हैं। इसके अलावा अगर एजेंसी से एडमिट कार्ड अपलोड करने में कोई गलती हुई हो तो प्रति एडमिट कार्ड एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगेगा। यह कुल ऑर्डर वैल्यू का पच्चीस प्रतिशत तक हो सकता है। दोस्तों ये भी बहुत अच्छी बात कही है। वैसे इसमें इतनी गलती होती नहीं है, लेकिन इस पे भी अब की भर्ती बोर्ड ने इन्हें जुर्माना रख दिया है, क्योंकि कभी-कभार ऐसा होता है कि एडमिट कार्ड ना अपलोड नहीं होते, उनमें दिक्कत होती है, परेशानी हो जाती है। तो अगर ऐसी कोई दिक्कत है, आपका समय से एडमिट कार्ड नहीं आ रहा है, तो उसके लिए आप शिकायत कर सकते हैं और इस गलती के लिए भर्ती बोर्ड एक हज़ार रुपये इन एजेंसियों से जुर्माना जुर्माना लेगा। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी, अब की बार बहुत अच्छा हो रहा है इन एजेंसियों के साथ, क्योंकि अब की बार कोई गलती नहीं होगी। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा हुआ है। आप अपनी तैयारी बरकरार करते रहिए, जल्दी ये भर्ती होने वाली है, इसका पूरी तरह से निर्णय हो गया है और जो इसकी वो भी प्रक्रिया, जो भी प्रक्रिया होगी वो समय समय से हम आपको अपने इस चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।